Hello friends, आप देख रहे हैं INGLE AND SONS और आज इस वीडियो में हम जानेंगे हमारे INCOME TAX का रिफंड अभी तक हमें नहीं मिला है, साल ख़त्म हो गया है। हमने अपने अकाउंट में लॉगिन किया है। यहाँ पर अगर आप लॉगिन डेस्कटॉप साइट पर करेंगे, आप कंप्यूटर में करेंगे तो बहुत ही अच्छा है, अगर आप मोबाइल में कर रहे हैं तो डेस्कटॉप साइट पर करें तो थोड़ा, थोड़ा सा आपको क्लियर समझ में आएगा, ठीक है। नहीं भी आ, करेंगे और जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे करेंगे तब भी आपके समझ में आ जाएगा। देखिए पहले देखेंगे हम प्रॉब्लम क्या है। हमने अपने अकाउंट में लॉगिन किया है, यहाँ पर ये डैशबोर्ड है, उसके बाद ई FILING है, ये सब जो मेन्यू है, ये जो नीली वाली जो पट्टी है ना पूरी की पूरी डैश, ये आती है डेस्कटॉप साइट में। अगर आप मोबाइल में खोलेंगे और उसमें खोलेंगे कंप्यूटर में तो ये इस तरह से आती है। उसमें आपने ये देना है पेंडिंग एक्शंस, है ना, पेंडिंग एक्शंस में जाना पड़ता है आपको। तो यहाँ पर पेंडिंग एक्शंस में क्लिक करने के बाद नीचे WORKLIST आता है, WORKLIST पर क्लिक करेंगे तो आपको प्रॉब्लम अगर है तो दिखाई देगी। अगर इसी, इसी पेंडिंग एक्शन में जो भी प्रॉब्लम है, जो भी इशू है, वो आपके ईमेल एड्रेस पे भी आया होगा, ठीक है। यहाँ पर हमें एक इशू आया है, ये submit Responce, Responce को submit करना है। क्यों करना है submit Responce को? क्योंकि आपका जो INCOME TAX है उसमें फाइल किया है उसको एक कंफर्मेशन की ज़रूरत है, तो उसके लिए आपको submit करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं submit पर क्लिक कर लेता हूँ और submit क्या करना है मैं आपको फिर से बता देता हूँ, ये वैसे मेरी तीसरी वीडियो है। submit करना क्या है, यहाँ पर देखिए, please select one of the below response. तो उसमें से एक Responce तो ये है कि मैंने जो क्लेम किया है वो मेरे नॉलेज के हिसाब से सही है और इसमें कोई भी आ, वो नहीं है, तो ये चीज़ है वो। और दूसरा ये है कि मैंने जो INCOME TAX return फाइल किया था उसमें थोड़ी सी मिस्टेक है और मैं उसमें रेक्टिफाई करना चाहता हूँ या फिर उसमें क्या करना चाहता हूँ, दोबारा से उसे रिवाइज़ करना चाहता हूँ। अगर आपको रिवाइज़ करना चाहते हैं आप तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। वैसे ये बटन उसके लिए है कि यहाँ पर आपको सिर्फ एक बार क्लिक करना है और एक बार जैसे मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर submit कर रहा हूँ, इसका मतलब ये, ये है कि मैंने जो फाइल किया है INCOME TAX return वो सही है, मेरे नॉलेज के हिसाब से सही है और यहाँ पर इस तरह से आपको कंफर्मेशन नंबर आता है, ठीक है। हम एक्नॉलेजमेंट नंबर के साथ जाएँगे, मैं आपको बताऊंगा प्रॉपर, ठीक है। और उसके बाद ये हमारा Responce जो है वो submit हो गया है सक्सेसफुली। अब देखते हैं कि आज ये हमारा Responce submit कर दिया है हमने। आज के बाद आज की तारीख है देखिए सोलह फरवरी, सोलह फरवरी, और देखते हैं कितने दिन में process होता है। उसके पहले आ, मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ कुछ। यहाँ पर देखिए मेरा INCOME TAX return जो है वो अभी तक नहीं मिला है और कब मिलेगा ये देखिए अभी भी क्या दिखा रहा है, ये अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है, अभी भी अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है। मैं आपको डैशबोर्ड में लेके चलता हूँ तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि आपका आ, मेरा जो टैक्स है वो, आ, मेरा जो रिफंड process है वो यहाँ पर भी अंडर प्रोसेसिंग ही दिखा रहा है। यहाँ पर आप देखिएगा जब मुझे मिलेगा तो यहाँ पर प्रोसेसिंग कंप्लीशन आ जाएगा। तो वो दिन कौन सा होगा हम देखेंगे। आज की ता-, तारीख मैंने आपको बताई है और एक चीज़ का एनालिसिस करेंगे और वो भी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। हम रिफंड स्टेटस भी चेक करेंगे और वहाँ पर भी हमारे एवो हैं वो क्या कहते हैं वो देखेंगे। यहाँ पर मैं पैन कार्ड नंबर डाल देता हूँ, यहाँ पर इक्कीस बाईस डाल देंगे और यहाँ पर ये कैप्चा डाल देंगे, ओके, और मैं प्रोसीड करता हूँ। तो एक्सेसिंग ऑफिसर देखिए यहाँ पर ये दिखा रहा है कि नो रिकॉर्ड फाउंड। इनका कहना है कि इस इनकम, इस पैन कार्ड के लिए इस साल के लिए कोई भी रिकॉर्ड फाउंड नहीं है। इसका मतलब ये है कोई भी रिकॉर्ड फाउंड नहीं है का मतलब ये है कि हमारा जो एक्सेसिंग ऑफिसर है, ये देखिए असेसिंग ऑफिसर, इन्होंने अभी तक हमारा जो केस है, पेमेंट का केस है, आगे फॉरवर्ड नहीं किया। आगे मतलब किसको, बैंक, बैंकर को फॉरवर्ड नहीं किया है। बैंकर को फॉरवर्ड करने के बाद वो उसका एक डेडिकेटेड बैंक होता है, उस बैंक से हमारा पेमेंट इश्यू हो जाता है, ठीक है, हमारा जो रिफंड है वो क्रेडिट हो जाता है। तो इन्होंने अभी तक नहीं किया है। क्यों नहीं किया है उन्होंने अभी तक? इन्होंने अभी तक इसलिए नहीं किया था कि हमारा जो वो मैटर था जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया WORKLIST वाला, अभी तो यहाँ पर कोई भी पेंडिंग नहीं है, वो पेंडिंग था। अभी ये कुछ दिन के बाद भेजेंगे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। आज 16 फरवरी है और कब तक ये प्रोसेस होता है मैं आपको बताऊंगा। अगर आपके अकाउंट में भी इस तरह से कोई पेंडिंग एक्शंस में जाइएगा और वहां पर कोई आता है इशू तो वहां पर आपको दिखाई देगा और उसे सॉल्व करिएगा, जैसे मैंने सॉल्व किया है वैसे सॉल्व करिए और उसके बाद में आपको जल्दी ही INCOME TAX का जो रिफंड है आपका मिल जाएगा। अब देखते हैं, वेट करते हैं कितने दिन में आता है। मैं आपको इस, इस वीडियो को यहीं पर स्टॉप कर देता हूँ और जिस दिन मुझे वो मैसेज मिलेगा उसके बाद हम इसको आगे कंटिन्यू करेंगे।
तकरीबन पंद्रह दिन हो गए हैं और पंद्रह दिन के बाद हमने अकाउंट को लॉगिन किया है। लॉगिन करने के बाद मैं आपको ई फाइल में ले चलता हूं और INCOME TAX return में ले चलता हूं और व्यू फाइल पर ले चलता हूं। तो देखिए आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर यहां पर दिख रहा होगा। थोड़ी देर पहले जो मैंने स्क्रीन पर डिस्प्ले किया था वही एक्नॉलेजमेंट नंबर है। और ये अभी यहाँ पर तो खैर अंडर प्रोसेसिंग दिखा रहा है, लेकिन जब मैं आपको डैशबोर्ड में लेके जाऊँगा तो इसकी जो प्रोसेसिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है, पंद्रह दिन लगे हैं WORKLIST में जो प्रॉब्लम थी हमारी आ, उस Responce को, Responce को क्लियर करने में उसको पंद्रह दिन लग गए हैं। और पंद्रह दिन के बाद अभी हमारी जो ITR की जो process है वो कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है, तो हम देखते हैं अभी अगर आपको और ज़्यादा वो करना है तो आप देखिए फाइल डेट थी तेरह अगस्त दो हज़ार इक्कीस। तो देखिए मैं आपको वापस चल, ले चलता हूँ डैशबोर्ड पे। यहाँ से बैक बैक करते हुए जाएंगे और डैशबोर्ड, डैशबोर्ड पे आ गए हैं। और इसके बाद आप यहाँ पर नीचे देखिएगा तो फाइल सक्सेसफुली है और रिफंड स्टेटस पचास हज़ार के आसपास है। और जैसे मैंने आपको कहा था कि ये तेरह अगस्त के आसपास जो फाइल किया था, और यहाँ पर देखिए यही चीज़ जो थी वो नहीं थी जब हम स्टार्टिंग में देख रहे थे। WORKLIST की जो प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले हम देख रहे थे कि यहाँ पर था, ये टिक जो थी ये नहीं थी। ठीक है, लेकिन अभी यहाँ पर दिखा रहा है प्रोसेसिंग कंप्लीशन। इसका मतलब ये है कि हमारा जो process है वो कंप्लीट हो चुका है। अगर हम WORKLIST की प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करते तो हमारा टैक्स नहीं आता, लेकिन अभी पंद्रह दिन हो गए हैं और पंद्रह दिन के बाद आ, हमारा जो process है वो कंप्लीट हो चुका है।
और कुछ दिन के बाद अभी हमारे अकाउंट में पैसा डिपॉजिट हो जाएगा। तो यही है, आप भी इस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व कर लीजिए। मैंने ये लाइव इसलिए दिखाया आपको क्योंकि बहुत सारे लोग कहते थे कि हमारा अभी तक नहीं आया है, WORKLIST प्रॉब्लम सॉल्व किया तभी भी नहीं आया है। तो इसलिए मैंने ये रियल चीज़ आपको बताई कि तकरीबन पंद्रह दिन तो मुझे लगे हैं, तो आपको भी इतना ही लग सकता है आगे पीछे, इतना पेशेंस से रखना होगा। तो ये था इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।